हे गाइस, स्वागत है आप सभी का the Master Saheb पे। दोस्तों, Government Polytechnic जो कि Nalanda का है, जो हमारा Asthawan में स्थित है, इसमें lecturer का पद आया है और lecturer का जो पद है, इस पद में दो डिपार्टमेंट्स इंक्लूड हैं, दो डिपार्टमेंट्स हैं, ठीक है। उसके बारे में हम जानेंगे कौन-कौन डिपार्टमेंट्स हैं, इसकी क्वालिफिकेशंस क्या होंगी, ठीक है, उसको भी हमें देखना है, क्वालिफिकेशन को देखना है। दूसरा, हमें सिलेक्शन प्रोसीजर को देखना है कि सिलेक्शन किस आधार पे होगा और AICTE के रूल के हिसाब से इनको पेमेंट क्या मिलेगा और क्वालिफिकेशन क्या है। तो सबसे पहले इस बात को समझिए कि AICTE के रूल के हिसाब से बीटेक या बीई ये मिनिमम क्राइटेरिया है क्वालिफिकेशन किसी भी lecturer के लिए। दूसरा है कि इसमें जो पेमेंट आपको मिलता है वो फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ पर क्लास के हिसाब से मिलता है, जो कि मंथ में मैक्सिमम 45,000 पर मंथ आपको दिया जा सकता है। अब इसमें क्या है कि इसके लिए अप्लाई का प्रोसेस क्या होगा, अप्लाई प्रोसेस क्या होगा, कैसे हम इसको अप्लाई करेंगे। दूसरा, अप्लाई अगर ऑनलाइन है तो कैसे होगा, ऑफलाइन है तो कैसे होगा। अगर अप्लाई का प्रोसेस नहीं है, अगर डायरेक्ट हमें इंटरव्यू में जाना है तो इंटरव्यू में क्या application form की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, इन सब की जानकारी, इन सब के डाउट को हम लोग क्लियर करेंगे। दूसरा, इसका जो official website है, इसका जो official website है उसको भी मैं विजिट कराऊंगा, आपको, आपको दिखाऊंगा वहां पे कोई डेटा अवेलेबल है या नहीं है। अब जो है जो लेटेस्ट अपडेट होता है उसके लिए आप हमारा जो telegram channel है, जिसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है, वहां पे आप उसको विजिट कर सकते हैं। हमारा एक एफबी पेज भी है, फेसबुक पेज themastersaheb के नाम से, वहां से भी आप हमें आप, आपको अपडेट मिल सकता है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में, ठीक है। देखिए ये जो फॉर्म है ये आया है राजकीय polytechnic Asthawan Nalanda से। अब इसमें क्या है कि इसमें जो विभा-, विभागीय आदेश है उसके हिसाब से राजकीय polytechnic Asthawan में जो है राज्यादेश के हिसाब से यहाँ पे दिया गया है मानदेय के आधार पर अतिथि व्याख्याता का सिलेक्शन करना है। अब इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू के लिए आमंत्रित किया गया है, जो कि ऊपर में दिया हुआ आप देख सकते हैं, यानी कि कोई एग्जाम नहीं है। अब इस वॉक इन इंटरव्यू में समझना है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट हमें लेके जाना है और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा। तो सबसे पहले देखिए लिखा हुआ कि इच्छुक उम्मीदवार अपने फोटोयुक्त आवेदन पत्र, आवेदन पत्र यहाँ पे दिया हुआ और बायोडाटा भी लिखा हुआ, तो कंफ्यूजन है थोड़ा, लेकिन अब ये आवेदन पत्र यहाँ पे application form है, मुझे पता है, मैंने इसको विजिट किया, मैं दिखाऊंगा application form कैसा है। अगर application form आपको नहीं मिल पाता तो आप बायोडाटा भी यूज कर सकते हैं, लेकिन application form है वो कहाँ से मिलेगा उसकी जानकारी मैं आगे दूंगा। के साथ मूल प्रमाण पत्रों एवं अनुभव प्रमाण पत्र के साथ सभी वांछित दस्तावेजों की दो स्वअभिप्रमाणित छायाप्रति, यानी दो सेल्फ अटेस्टेड फोटोस्टेट दो पासपोर्ट साइज फोटो के साथ अतिथि व्याख्याता के लिए 7 सितंबर 2024 को दिन में 11 बजे प्रचार कार्यालय राजकीय पॉलिटेक्निक Asthawan में उपस्थित होना है। ठीक है, यानी कि 7 सितंबर को, 7 सितंबर को इंटरव्यू है सुबह के 11 बजे से। ठीक है, इसमें आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, जिसमें एक application form भी है। अब आगे मैं डॉक्यूमेंट्स application form की बातें लास्ट में बताऊंगा, वीडियो को थोड़ा देखें। अब क्या है कि यह कार्य अनुमति के आधार पर यह सेवा पूरी तरीके से वैकल्पिक टेम्पोररी है और बिना किसी सूचना के आपको हटाया जा सकता। अगर कोई रेगुलर और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे विभाग से कोई आ जाता है तो आपका कार्य अनुमति आदेश जो है खुद समाप्त हो जाएगा, उसके लिए कहने की जरूरत नहीं है। अब क्या है कि आपका इंटरव्यू होगा और एक डेमो क्लास देना होगा, तभी आपका सिलेक्शन होगा। इसके लिए आवेदन पत्र का प्रारूप देखिए, आवेदन पत्र का प्रारूप संस्थानीय वेबसाइट इस पे मौजूद है W W dot G P Asthawan Nalanda dot O R G पर। तो खैर उसको हम ले चलेंगे वेबसाइट पे, तो देखेंगे कि वेबसाइट पे application form है या नहीं है। अब इसके आगे आते हैं, हम लोग देखते हैं कि पद क्या है, शैक्षणिक योग्यता क्या होगी, मान्यता क्या होगा और बाकी की डिटेलिंग क्या दी हुई है इन्होंने एडवर्टीजमेंट में। तो अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे एक चीज आता है कि यहाँ पे दिया हुआ है पद एवं शाखा। अतिथि व्याख्याता का पद है जिसको lecturer बोलते हैं, विद्युत अभियंत्रण यानी कि इलेक्ट्रिकल के लिए है और असैनिक अभियंत्रण यानी कि सिविल के लिए है। आवश्यक शैक्षिक योग्यता ए आई सी टी के अनुसार मैंने बता दिया है कि मिनिमम बीटेक या बीई होना चाहिए, अगर एमटेक पीएचडी है तो आपको फायदा मिलेगा, एक्सपीरियंस आपके पास है तो भी आपको फायदा मिलेगा। मानदेय जो है मैंने बता दिया है, मानदेय है चौदह सौ रुपये पर क्लास के हिसाब से, पैंतालीस हजार रुपया मैक्सिमम। इंटरव्यू का तिथि सात नौ दो हजार चौबीस को है। दूसरा कि आरक्षण नियमों का पालन नियमानुसार किया जाएगा, यानी अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो आपको आरक्षण का लाभ मिलेगा। अब उसके लिए आपको कौन-कौन डॉक्यूमेंट्स लगाना है वो मैं बताऊंगा। साक्षात्कार या इंटरव्यू के लिए कोई भी आपको खर्चा नहीं मिलेगा। कार्य अनुमति आवश्यकता मानदेय आधारित है, जब विभाग से पैसा मिलेगा तब आपको भुगतान किया जाएगा। साक्षात्कार की सूचना को अंशतः या पूर्णतः रद्द करने का अधिकार आगो हस्ताक्षरित को सुरक्षित यानी प्रिंसिपल साहब के पास है, वो चाहेंगे तो इस एप्लीकेशन एडवर्टीजमेंट को कैंसिल भी कर सकते हैं। तो ये एडवर्टीजमेंट की बात हो गई। अब लेटर पे चलते हैं। देखिए ये प्रिंसिपल साहब का लेटर है सात सौ नब्बे स्लैश Asthawan, इकतीस तारीख को ये लेटर इशू किया गया, यानी इकतीस अगस्त को, ठीक है। और सात तारीख को ये इंटरव्यू ले रहे हैं, यानी सात दिन का समय दिया गया है। मैं तो अब लेट से कर रहा हूँ क्योंकि ये पेपर में लेट से आया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सारी डिटेलिंग वही है जो मैंने अभी आपको पढ़ के बताया। यहाँ पे आपको दिखाने का मकसद है ऑथेंटिसिटी के लिए। ये प्रिंसिपल सर का साइन है, यहाँ पे देख लीजिए इकतीस आठ दो हजार चौबीस का। अब हम चलते हैं वेबसाइट पे। वेबसाइट पे चल के देखते हैं कि वहां पे क्या-क्या डिटेल्स अवेलेबल हैं और वहां पे हम क्या-क्या जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये Government Polytechnic Nalanda Asthawan का यहाँ पे वेबसाइट है, यहाँ पे लेटेस्ट न्यूज वगैरह दिया रहता है। यहाँ पे भी देख रहे हैं application form for guest lecture, notice regarding guest lecture vacancy, civil electrical दिया हुआ।
अब इसके नीचे जब आप आइएगा इस तरफ से, तो नीचे आएगा तो यहाँ पे नोटिस का एक कॉलम होता है। यहाँ पे देखिए application form for guest lecture, notice regarding guest lecture vacancy for civil and electrical engineering. तो मैं नोटिस रिगार्डिंग गेस्ट पे क्लिक करता हूँ। जब आप क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे ऐसा इंटरफेस खुलेगा। जब इस पे डाउनलोड पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे ये आपको वही VACANCY का रिलेटेड डिटेल आ गया जो मैंने आपको अभी जस्ट कुछ देर पहले बताया है। ये डिटेल हो गया, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से भी। ऐसे मैं इसका लिंक जो है डायरेक्ट आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब आइए हम लोग चलते हैं यहाँ पे application form for guest lecturer में। जब इस पे आप क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा, download advertisement guest faculty form. अब फॉर्म पे क्लिक कीजिएगा तो देखिए यहाँ पे ये फॉर्म दिया हुआ है, application form for recruit guest lecturer, guest पूरा एक ही फॉर्म बना हुआ है, उसमें आपको लिखना पड़ेगा। जब नीचे आइएगा तो यहाँ पे लिखा हुआ copies of all certificate should be attached along with this duly filled application form in a single PDF file and to submitted electronically. तो यहाँ पे लिखा तो हुआ है लेकिन इलेक्ट्रॉनिकली यहाँ पे नहीं भेजना है, डायरेक्ट हमको जाना है। Original will be have to shown at the time interview. अब यहाँ पे यहाँ पे फोटो चिपका दीजिएगा, यही फॉर्म काम करेगा। नेम ऑफ डिपार्टमेंट यहाँ पे लिख दीजिएगा, जैसे सिविल का सिविल इंजीनियरिंग, पोस्ट अप्लाइड होगा lecturer, स्पेशलाइजेशन सिविल, ठीक है। उसका name, date of birth, gender, father name, category, marital status, यहाँ पे कंप्लीट एड्रेस, यहाँ पे आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन देना है। अगर कोई आपके पास एम्प्लॉयमेंट है तो उसका डिटेल यहाँ पे दीजिएगा, कोई टीचिंग एक्सपीरियंस है तो वो भी आप यहाँ पे दीजिएगा। यहाँ पे स्कॉलेस्टिक अचीवमेंट्स अगर आपके पास कुछ है, कोई जर्नल आपने पब्लिश किया है, पीएचडी है तो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। एकेडमिक एक्सीलेंस के लिए कर सकते हैं, गेट आउट आपने निकाला है तो यहाँ पे जो है रेफरेंस दे सकते हैं जो डायरेक्टली आपसे रिलेटेड नहीं हो किसी का, ठीक है। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको I hereby declare information correct. और इसको मैं थोड़ा कम मिनिमाइज करता हूँ तो आप यहाँ पे पाइएगा कि यहाँ पे हमें नीचे में साइन का भी ऑप्शन दिया गया है। खैर चलिए, तो ये हो गया। अब ये सब चीज जो डाउनलोड आपको करना है उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जहां से आप इसको डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, या हमारा जो telegram channel है वहां से भी आपको ये अपडेट मिल जाएगा। अब आइए डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट्स हमारा क्या-क्या है, किन-किन डॉक्यूमेंट्स पे हमें चर्चा करना है, किन-किन डॉक्यूमेंट्स को हमें चाहिए। तो डॉक्यूमेंट्स की अगर मैं बात करूं तो सबसे, मैं ओरिजिनल की बात कर रहा हूं, सबसे पहले हमें एक application form चाहिए जो मैंने दिखा दिया है, जो फिल होना चाहिए। दूसरा, टेंथ से लेके बीटेक या अगर आप एमटेक कर रखे हैं या आप पीएचडी कर रखे हैं, वहां तक का आपको मार्कशीट प्लस सर्टिफिकेट ये आपको चाहिए। तीसरा, अगर आप बिहार के रहने वाले हैं तो रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट जरूर लेके जाइएगा, आरक्षण का लाभ मिलेगा। चौथा, अगर आप ओबीसी से हैं तो ओबीसी एनसीएल यूज करना है, एससी एसटी है तो कास्ट और ईडब्ल्यूएस तो ईडब्ल्यूएस। पांचवा, आपके पास अगर कोई एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। छठा, आपका आधार कार्ड या पैन कार्ड या वोटर आईडी या ड्राइविंग लाइसेंस, इसमें से कोई ले सकते हैं। सातवां, दो फोटो, ठीक है। और इन सारे डॉक्यूमेंट्स का आपको कराना है दो सेट जेरोक्स, और इन दो सेट जेरोक्स पे आपको करना है सेल्फ अटेस्टेड। सेल्फ अटेस्टेड करके उसके बाद आपको वॉक इन इंटरव्यू में शामिल होना है, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट्स की बात हो गई, ठीक है। इसमें अगर कोई आपको कुछ डाउट है, कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं कोशिश करूंगा मैं उसको सॉल्व करने का। Thank you very much.